Hello and welcome to the channel Natural Yoga Physiopharmacy Friends, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि Sinusitis क्या होता है उसके causes क्या होते है, उसके symptoms क्या होते है, diagnosis और treatment क्या होते है तो आएए Friends वीडियो को सुरू करते हैं Sinusitis एक bacterial infective disorder होता है, जिसमें Sinus के एक या एक से अधिक हिस्से में infection हो जाता है या commonly 12 साल से उपर के उम्र में दिखाई देता है Sinus हवा से भरा हुआ cavity होता है, जो facial bone में nose से जुड़ा रहता है Sinus में मुख्यत चार पार्ट होते हैं इन चारों हिस्सों का नाम facial bone के नाम पे रखा हुआ है frontal, ethmoidal, isfenoidal और maxillary Sinus, mucous membran से भरा रहता है और यह तब clear होता है, जब mucous नाजल पासेज में आ जाता है अगर यह किसी कारण बंध हो जाता है, जैसे की cold और infection तो sinusitis cause करता है Complications की अगर हम बात करें तो वैसे तो यह rare case में होता है लेकिन लंबे समय तक होने से serious हो जाता है infection के लंबे समय तक बने रहने के कारण brain में meningitis और हड़ियों में osteomyelitis होने का खत्रा रहता है काजज की अगर हम बात करें तो sinus में infection की शुरुवात किसी भी चीज से हो सकता है जो mucos को sinus से नाजल में आने से रोकते हों possible काजज की अगर हम बात करें तो जैसे की swimming, diving, injury या facial bone का abnormal structure जो है वो sinusitis का कारण हो सकता है इसके अलावा flu और cold के कारण congestion होने या allergy होने से भी sinusitis हो सकता है इसके अलावा दातों में apsis होने से वहाँ से bacteria sinus में आ सकते हैं जो sinusitis काज कर सकते हैं ऐसा माना जाता है कि bacteria जो pneumonia, laryngitis और ear infection काज करते हैं उनसे मिलते जुलते strain के bacteria sinusitis काज करते हैं symptoms की अगर हम बात करें तो sinusitis के condition में sinus के उपर वाले हिस्से में दर्ध होता है और skin tight हो जाती है इसमें facial pain के साथ साथ headache, fever, chills, sore throat, nasal obstruction आधी symptoms दिखाई देते हैं और साथ ही साथ नाक से mucous discharge होते रहते हैं sinusitis के condition में लगभग दो हफते तक दर्ध रहता है उसके बाद सुबा में दर्ध होता है और धीरे धीरे दिन के साथ दर्ध कम हो जाता है साथ ही साथ यह दर्ध अपना position change करता रहता है और दर्ध कभी कभी ज़्यादा हो जाता है diagnosis के अगर हम बात करें तो sinus को directly देखा नहीं जा सकता है इसलिए diagnosis और भी अधिक important हो जाता है इसमें X-ray examination के द्वारा sinus के अंदर किस तरह का fluid present है उसको देखा जाता है और साथ ही साथ X-ray से यह भी पता चल जाता है कि sinus का कौन सा हिस्सा affected हुआ है treatment की अगर हम बात करें तो sinusitis में सबसे पहले mucos को निकालने का प्रबंध किया जाता है जिससे की bacteria भी mucos के साथ निकल जाए इसके साथ nasal decongestants और hot compression या भाप देकर sinus से mucos को निकाला जाता है साथ ही साथ bacteria को kill करने के लिए कुछ antibiotic prescribe किये जाते हैं साथ ही साथ inflammation को कम करने के लिए cortico steroid और दर्द को दूर करने के लिए pen killer यूज किये जाते हैं अगर इस treatment से कोई relief नहीं मिलता है तो sinus को puncture करके कौन सा bacteria के करण infection हो रहा है इसका पता लगाये जाता है इस process में एक needle को sinus में लगाये जाता है और वहाँ से sinus fluid को sample के रूप में निकाला जाता है और उसके बाद fluid sample के examination के अधार पे फिर antibiotic को prescribe किया जाता है कुछ sewer case में codeine को prescribe किया जाता है जो दर्द को कम करता है इसके अलावा डाक्टर injection से solution को नाक के थूँ साइनस तक पहुचाता है ताकि sinus से bacteria flush out हो सेके कुछ cases में surgery जरूरी होता है जिसमें नाक के कुछ सूजे हुए tissues को remove किया जाता है और infected sinus tissue को भी remove किया जाता है home remedy की अगर हम बात करें तो steam inhalation यानि की भाब को लेना बहुत ही helpful होता है साथ ही साथ हम otriwin adult nozzle spray ले सकते हैं जो की decongestion action शो करता है वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताए अच्छा लगा तो like करे, subscribe करे, share करे